नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको राजमा से जुड़े कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में बताएंगे। राजमा आम बीन्स की एक किस्म है। इसका वैज्ञानिक नाम फैजियोलस वल्गरिस है। गुर्दे के आकार और रंग में समानता की वजह से इसका नाम किडनी बीन्स रखा गया है। ये बीन्स हल्के भूरे रंग के होते हैं। इसमें उच्च मात्रा में folic acid, calcium, carbohydrates, fibre और प्रोटीन जैसे आवश्यक तत्व होते हैं, जो सभी महत्वपूर्ण हैं और शरीर के संपूर्ण कारणों में मदद करते हैं। 100 ग्राम राजमा में 24 ग्राम प्रोटीन, ऊर्जा 340 कैलोरी, 46 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स और 1 ग्राम फैट होता है। तो आइए अब हम आपको विस्तार से बताते हैं कि आपको इसको खाने से और क्या-क्या स्वास्थ्य लाभ मिल सकते हैं। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। यदि आपको लग रहा है कि समय से पहले ही आप बुढ़ापे का शिकार हो रहे हैं तो बिल्कुल भी घबराइए नहीं, क्योंकि आयुर्वेद में इसका भी इलाज छिपा हुआ है। इसके लिए आपको अपने भोजन में राजमा को भी स्थान देना होगा, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर होते हैं, जो कि आपकी बढ़ती हुई उम्र को रोकने और आंतरिक कोशिकाओं को पोषण देने का काम करती है। यह आपको त्वचा और शरीर की अन्य समस्याओं से भी बचा सकता है। राजमा का नियमित उपयोग आपकी आंखों की सेहत के लिए भी अच्छा होता है, क्योंकि इसमें जस्ता पर्याप्त मात्रा में होता है, जो आंखों की सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। रात में देखने की क्षमता को बढ़ाने और मोतियाबिंद को रोकने के लिए जस्ता बहुत ही ज़रूरी होता है। इसलिए अगर आप अपनी आंखों को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो अपने भोजन में राजमा को ज़रूर शामिल कीजिए। यदि आप झड़ते बालों से परेशान हैं या आपको बालों से संबंधित अन्य कोई परेशानी है तो इससे बचने के लिए आप राजमा का उपयोग कर सकते हैं। राजमा में बायोटिन, लोहा और प्रोटीन युक्त होता है, जो बाल और नाखून को मजबूत करने के लिए आवश्यक होता है। बायोटिन नाखून और बालों के तेजी से विकास के लिए उपयोगी होते हैं।
बच्चों के लिए राजमा भी बहुत ही फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि इसमें प्रोटीन्स, फाइबर और आयरन अधिक मात्रा में पाया जाता है और ये खाने में भी नरम और चबाने में बहुत ही आसान होते हैं, इसलिए बच्चे इसे आसानी से चबा सकते हैं। किडनी बीन्स में आठ तरह के एमिनो एसिड्स होते हैं, जो कई रोगों को रोकने से हमारी मदद करते हैं और स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली को बनाए रखने में भी मदद करते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।